देखिए, संदीप घोष की अगर बात करें, सी बी आई का शिकंजा उस पर है और लगातार पूछताछ भी की जा रही है। कोलकाता के आरजी कर अस्पताल में लेडी डॉक्टर के साथ जो दरिंदगी की गई उसको लेकर के लगातार कई सवाल खड़े हो रहे हैं और आपने देखा कि डॉक्टर्स भी प्रदर्शन करें, ना सिर्फ कोलकाता में बल्कि दिल्ली में, मुंबई में, अलग अलग जगहों पर प्रदर्शन लगातार किया जा रहा है। लेकिन सबसे बड़ी बात कि पूर्व प्रिंसिपल पर कई सवाल यहाँ पर खड़े होते हैं। देखिए report।
Kolkata rape murder case की जांच जैसे जैसे आगे बढ़ रही है, कई चौंकाने वाले खुलासे हो रहे हैं। एक तरफ जहां सी बी आई आरोपी संजय रॉय की असलियत खंगालने के लिए उसका Polygraph test कराने जा रही है, तो वहीं आरजी कर अस्पताल के पूर्व प्रिंसिपल संदीप घोष पर भी शिकंजा कसता दिखाई दे रहा है। जो हालात बन रहे हैं उसे देखते हुए आशंका जताई जा रही है कि सी बी आई किसी भी वक्त संदीप घोष को गिरफ्तार कर सकती है। यह आशंका इसलिए क्योंकि रेप और हत्याकांड में RG Kar Medical College के पूर्व प्रिंसिपल की भूमिका पहले दिन से ही संदिग्ध है। सूत्रों के मुताबिक सी बी आई संदीप घोष को इसलिए गिरफ्तार करना चाहती है क्योंकि संदीप घोष पर कई संगीन आरोप लगे हैं। संदीप घोष पर वित्तीय धांधली का आरोप है। संदीप घोष के बयानों में कई विसंगतियां हैं। संदीप घोष बार बार बयान बदल रहा है, कई सवालों का जवाब देने में आनाकानी कर रहा है। हालांकि RG Kar Medical College में लेडी डॉक्टर के रेप मर्डर केस में संदीप घोष की सीधी भूमिका है या फिर नहीं, सी बी आई ने अभी तक इसे लेकर कोई जानकारी साझा नहीं की है। लेकिन सी बी आई जिस तरह से लगातार पिछले पांच रोज से संदीप घोष से पूछताछ कर रही है और उससे साठ घंटे से ज्यादा सवाल जवाब कर चुकी है, उसे देखते हुए संकेत साफ हैं कि सी बी आई को इस केस पर उसकी भूमिका पर शक गहरा गया है। इसीलिए सी बी आई कोई चांस लेना नहीं चाहती। सूत्रों की माने तो इन्हीं आशंकाओं को देखते हुए सी बी आई अब संदीप घोष की Polygraph test कराने की तैयारी कर रही है। वहीं कोलकाता पुलिस ने भी संदीप घोष को लाल बाजार में पेश होने का नोटिस दिया है। बताया जा रहा है कि पीड़िता का असली नाम उजागर करने के मामले को लेकर कोलकाता पुलिस ने संदीप घोष को बुलाया है। हालांकि संदीप घोष के खिलाफ अचानक बंगाल सरकार ने भी एस I T जांच शुरू कर दी है, जिसे लेकर अब बी जे पी ने ममता सरकार को घेरना शुरू कर दिया है। बी जे पी का आरोप है कि जिस संदीप घोष पर ममता सरकार मेहरबान थी, अचानक उसके खिलाफ एस I T जांच का फैसला सीधे तौर पर सी बी आई की जांच को प्रभावित करने के लिए दर्ज किया गया है, जो इस बात का इशारा है कि सी बी आई की जांच सही दिशा में आगे बढ़ रही है। बहरहाल Kolkata rape murder case में आज ही आरोपी संजय रॉय के Polygraph test होने की संभावना है, जिसके जरिए सी बी आई आरोपी संजय रॉय के झूठ और सच का पता लगाएगी। ऐसे में अब सभी को इंतजार है कि Polygraph test में आरोपी संजय रॉय जरूर कुछ ऐसा खुलासा करेगा जो पूरे देश को दहलाने वाले इस कांड के छिपे किरदारों के चेहरे से पर्दा हटा देगा।
Bureau report, Republic Bharat.
इस बीच बड़ी खबर आपको बताते हैं, जहां दिल्ली एम्स के डॉक्टर हड़ताल खत्म नहीं करेंगे, आज जंतर मंतर पर प्रदर्शन करेंगे एम्स के डॉक्टर। तो ये बड़ी जानकारी आ रही है, जहां दिल्ली एम्स के डॉक्टर ने हड़ताल खत्म करने से इनकार कर दिया है और आज जंतर मंतर पर यह प्रदर्शन होने वाला है। उसके पहले स्वास्थ्य मंत्रालय के बाहर भी प्रदर्शन करते हुए नजर आए थे और आज भी इसी तरीके से यह प्रदर्शन जारी रहने वाला है। हालांकि सुप्रीम कोर्ट की तरफ से ये कहा गया था कि डॉक्टर हड़ताल खत्म कर दे, हम उनके साथ हैं, लेकिन डॉक्टरों का फैसला है कि वो अभी भी हड़ताल खत्म नहीं करने वाले हैं। ये हड़ताल इसी तरीके से जारी रहेगी और आज भी जंतर मंतर पर प्रदर्शन करेंगे। और इसी के साथ अब आपको बताते हैं कि आखिरकार पॉलीग्राफी टेस्ट जो होने वाला है वो क्या होता है। व्यक्ति को एक मशीन से इस दौरान जोड़ा जाता है टेस्ट करने के लिए। सबसे पहले एक मशीन लगाई जाती है, ठीक इसी तरीके से जैसा कि इस पिक्चर में आप देख रहे हैं। परीक्षण के दौरान उससे सवाल पूछे जाते हैं उस पूरे घटनाक्रम के बारे में जिसे लेकर के ये परीक्षण हो रहा है। और मशीन शारीरिक प्रतिक्रियाओं को मापती है और जब जवाब दिए जाते हैं उस दौरान हार्ट रेट, ब्लड प्रेशर को नापा जाता है, उसे दर्ज किया जाता है। मशीन से सांस लेने की दर मापी जाती है कि उस दौरान सांस लेने की दर क्या है। झूठ बोलने पर शारीरिक प्रतिक्रियाओं में बदलाव होता है, शारीरिक प्रतिक्रियाएं बदल जाती है। झूठ बोलने पर हार्ट रेट और ब्लड प्रेशर भी बदल जाता है। टेस्ट के परिणामों को एक ग्राफ पर दिखाया जाता है। परिणामों में बदलाव झूठ बोलने का संकेत हो सकता है।
और चलिए खबरों में आगे बढ़ते हैं, बात करेंगे उत्तर प्रदेश की, क्योंकि यू पी के गाजियाबाद से खबर सामने आ रही है। यू, एक युवती ने सुसाइड करने से पहले अपना एक वीडियो बनाया। एक मिनट की इस रिपोर्ट को आप देखिए।
उत्तर प्रदेश के गाजियाबाद में युवती ने फांसी लगाकर जान दे दी। उसकी मौत के तीन दिन बाद जब मोबाइल का लॉक खुला तो मरने का कारण साफ हुआ। खोड़ा इलाके में रहने वाली युवती ने सत्रह अगस्त की रात दस बजे कमरे में पंखे में फांसी पर लटक कर जान दे दी। मरने से पहले युवती ने खुदकुशी का वीडियो बनाया और अपने पुरुष मित्र को मरने का कारण भी बताया। पुलिस ने मामले में कार्रवाई करते हुए मंगलवार को आरोपी दोस्त को गिरफ्तार कर लिया है।
उनको कुछ वीडियोस प्राप्त हुई जिनमें उनकी बेटी अपने पुरुष मित्र नितेश निषाद को अपने मरने का मुख्य कारण बताते हुए उसके ऊपर ब्लैकमेलिंग का आरोप लगाते हुए फांसी लगा रही थी, जिसके आधार पर तत्काल मुकदमा पंजीकृत कर लिया गया है। आरोपी नितेश निषाद को गिरफ्तार कर लिया गया है।
बताया जा रहा है कि युवती का दोस्त ही उसको ब्लैकमेल कर रहा था। वो उसकी नाबालिग छोटी बहन से संबंध बनाने का दबाव डाल रहा था और अब पुलिस मामले के हर एंगल से जांच कर रही है। Bureau report, Republic Bharat.
और चलिए आगे बढ़ते हैं, बात अब हाजीपुर की करेंगे, जहां पर आर जे डी के वार्ड पार्षद की गोली मारकर हत्या कर दी गई। बताया जा रहा है बाइक से आए बदमाशों ने फायरिंग की वारदात को अंजाम दिया है। वहीं गोली लगने के बाद पार्षद पंकज रॉय की मौत हो गई है, बताया जा रहा है। बाइक सवार बदमाशों ने वारदात को अंजाम दिया है। बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, तस्वीर भी दिखा रहे हैं किस तरह से। देखिए ये बेखौफ बदमाश दिन दहाड़े इस तरह की घटना को अंजाम दे देते हैं। पुलिस बदमाशों की पहचान करने की कोशिश कर रही है। ये फुटेज हम आपको दिखा रहे हैं जिसके जरिए पहचान की कोशिश की जा रही है। बिहार के हाजीपुर में ये दिन दहाड़े गोलीकांड हुआ है। पार्षद को गोली मारकर बदमाश फरार हो गए हैं। बेखौफ बदमाशों ने दिन दहाड़े इस घटना को अंजाम दिया गया दिया है, जिसके बाद अब पुलिस मामले की जांच कर रही है और इस फुटेज के जरिए आरोपियों की पहचान करने की कोशिश कर रही है। और तीन तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं। बिहार के हाजीपुर में गोलीकांड की घटना सामने आई है। सी सी टी वी में हमलावर कैद हो गया है। ये बदमाश अचानक आता है और गोली मार के फरार हो जाता है। पार्षद की हत्या कर दी गई है। दिन दहाड़े यह घटना अंजाम दी गई, जिसके बाद अब पूरे मामले की जांच कर रही है पुलिस, पहचान करने की कोशिश कर रही है आरोपियों की।
दुकान पर बैठे हुए थे, बगल में कपड़ा का दुकान है, भाइये का है, बैठे हुए थे। हम पाँच मिनट पहले मिल के हम गए थे दुकान में सामान लेने, और सामानों ने हम नहीं लिए। आ इसके अंदर में घटना हो चुका था। तीन तीन सर तीन तीन था, एक गाड़ी था, पल्सर गाड़ी था, पल्सर पल्सर था, तीन था।
तीन। कौन गाड़ी था? पल्सर बाइक था। और कितना राउंड गोली चला है
गोली चला है दस से बारह राउंड सर।
और लगा कितना है?
लगा है तो हम सर नहीं बता सकते हैं।
और तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं जहां कन्नौज मामले में पीड़िता की बुआ को गिरफ्तार कर लिया गया है। पीड़िता की बुआ की तलाश में यू पी पुलिस ने छह टीमें लगाई थी, लेकिन आखिरकार सफलता मिल गई है और जो बुआ है उसकी भूमिका भी संदिग्ध नजर आ रही है। आरोपी नवाब यादव के साथ मौजूद थी आरोपी बुआ, तस्वीरों में कैद हुई थी, जिसके बाद उसे ढूंढा गया और अब सामने आई है। आज सुबह पांच बजे आरोपी बुआ की गिरफ्तारी हुई है, जिसके बाद आप देख सकते हैं कन्नौज पीड़िता की बुआ पर ये आरोप लगे थे कि वही नाबालिग को लेकर के गई थी नवाब के पास और इसी मामले में उसे खोजा जा रहा था।